Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, BHU का एंट्रेंस एग्जाम जो पहले 10 से 29 जुलाई के बीच कंडक्ट होना प्रस्तावित था, अभी उसको पोस्टपोन कर दिया गया है। यह एक BHU फैसला लिया गया है। कोविड 19 महामारी से उत्पन्न स्थिति, रेलगाड़ियों के आवागमन व इंडिया गवर्नमेंट द्वारा अनलॉक टू की गाइडलाइन के मद्देनज़र रखते हुए यह निर्णय लिया गया है। अब ये परीक्षाएं 16 से 31 अगस्त 2020 के बीच कंडक्ट करवाना प्रस्तावित हुआ है। हालांकि इन तिथियों पर प्रवेश परीक्षा कोविड 19 की तब की स्थिति के मद्देनज़र भारत सरकार, मानव संसाधन विकास मंत्रालय व विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा जारी दिशा निर्देशों के आधार पर करवाई जाएगी। मतलब कि उस समय की स्थिति और ज़्यादा खराब होती है तो इसको फर्दर पोस्टपोन भी किया जा सकता है। तो ये तो थी BHU एंट्रेंस एग्जाम के बारे में अपडेट। अब हम बात करेंगे NEET व JEE exam postpone के बारे में। तो दोस्तों, मैं आपको हर वीडियो में यही बताता हूं कि NEET व JEE postponed 100% होगा। जब जुलाई में सारे एग्जाम ही पोस्टपोन्ड हो रहे हैं तो NEET व JEE कैसे कंडक्ट होगा। और ये अभी आपको ज़्यादा वेट नहीं करना होगा, क्योंकि एनटीए डायरेक्टर के अकॉर्डिंग एग्जाम डेट से 15 दिन पहले एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे। तो JEE का एडमिट कार्ड 3 जुलाई को रिलीज होना चाहिए और एडमिट कार्ड रिलीज होने से पहले ही पोस्टपोन्ड का नोटिस मिल जाएगा, क्योंकि पेरेंट्स एसोसिएशन ने हेल्थ मिनिस्ट्री को neet 2020 exam postpone के लिए लेटर लिखा है। तो दोस्तों, neet 2020 exam postponed अवश्य ही होगी और जल्दी ही इसका नोटिस आ जाएगा, क्योंकि जब 80% स्टूडेंट एग्जाम नहीं देना चाहते तो ये गवर्नमेंट ज़बरदस्ती एग्जाम कैसे लेगी। अगर फिर भी एग्जाम पोस्टपोन्ड नहीं होती है तो कोर्ट की शरण भी ली जा सकती है और कोर्ट इस कंडीशन में एग्जाम कंडक्ट नहीं करवाने का डिसीजन देगी, क्योंकि वो हमेशा ही स्टूडेंट के फेवर में ही डिसीजन देगी, जैसे सीबीएसई की कंडीशन में दिया है। तो दोस्तों, हम आशा करते हैं कि JEE का एडमिट कार्ड रिलीज होने से पहले ही एग्जाम पोस्टपोन्ड का नोटिस आने की संभावना है। तो इसके बारे में जैसे ही नोटिस मिलेगा, कोई अपडेट मिलेगी, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ में और आपसे फिर मिलेंगे नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।